हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको एक और Venn डायग्राम का क्वेश्चन करके दिखा रहा हूँ, जो कि आज के असाइनमेंट में दिया गया है। एक स्टूडेंट है ईसा। ईसा ने अपना सॉल्यूशन अपलोड किया है, उसको मैं देख रहा था तो उसमें कमेंट भी किया हूँ। तो ईसा भी अगर वीडियो देख रहे हो ध्यान से सुने। उनका क्वेश्चन सही आंसर एकदम करेक्ट है, लेकिन मैथमेटिक्स में हमको स्टेप भी लिखने होते हैं। तो ये दो स्टेप का क्वेश्चन है और उन्होंने सिर्फ एक स्टेप किया है, वो भी फाइनल। देखो बेटा, B minus C whole dash, that is the complement of B minus C. तो इसको सॉल्व करने के लिए पहले हमको बी माइनस सी को रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, then we can write, we can draw B minus C whole dash. तो बी माइनस सी क्या होगा? तो जैसे कि डेफिनेशन में होता है कि difference of two sets, all the elements of B B which does not belongs to C. मतलब कि यहाँ पर Venn डायग्राम में the area of set B but the area does not be in set C. तो हम बी की वो एरिया जो सी में ना हो उसको सेट करने के लिए हॉरिजॉन्टल लाइन का यूज कर रहे हैं। ये देखिए हमने दिखा दिया कि फर्स्ट स्टेप में। तो अब आप देखो यहाँ पर बी माइनस सी को हम रिप्रेजेंट करेंगे हॉरिजॉन्टल लाइन से। अब यहाँ पर हम सी की बाउंड्री पे आके रुक जाएंगे क्योंकि वो एरिया बी की तो है लेकिन सी में भी है, इसलिए बी माइनस सी में वो नहीं रहेगा। तो ये हमारा बी माइनस सी सिर्फ ये मिला जो हमने सेट कर दिया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या है, B minus C whole dash, जो कि हमारा फाइनल आंसर है, जिसको कि ईसा ने यही लिखा था। तो पहले आप इसको लिखिए, then इसको सॉल्व करने के लिए B minus C dash mean except this area, means जितनी एरिया में हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको छोड़ करके पूरे यूनिवर्सल सेट के एरिया को हम सेलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए उसको हम दिखा दें, यहाँ पर रिप्रेजेंट करने के लिए कोई भी साइन लिख सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ डॉटेड मान लिया कर दिया, उसको हम डॉटेड एरिया से। तो जितना यूनिवर्सल सेट, पूरा यूनिवर्सल सेट, यूनिवर्सल सेट के बाहर ना जाने पाए, इसका ध्यान रखें। और इतना छोड़ करके ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन वाली एरिया है इसको छोड़ करके हम पूरा शेड कर देंगे डॉटेड से। डॉटेड यहाँ रख देंगे, डॉट रख देंगे, that is dotted कहलाएगा। तो ये जितना हमने कहा कि जितना हमने डॉट रख दिया that is dotted area, ये that is the final solution. आपका सोल्यूशन कौन सा, ये नहीं है, आपका सोल्यूशन ये है सेकेंड स्टेप। तो इसमें सिर्फ ये मैं बताना चाहता था कि इसको आप डायरेक्टली यही ना लिखा करें कि ये एरिया आपने दिखा दिया कि आंसर हो गया, आप उसको स्टेप टू स्टेप चला करें। इसी तरह से तीन सेट कभी-कभी दिए रहते हैं, ए बी और सी, उसमें भी स्टेप का ध्यान रखें। I think आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ।
ठीक है स्टूडेंट्स, और अगर कोई डाउट होगा तो ज़रूर कमेंट करके पूछिएगा। Okay, thank you.